इस वीडियो का थंबनेल तो आपने पढ़ लिया होगा कि ranji trophy 2024 पांच प्लेयर बढ़ाएंगे selectors की tension. अब आप सोच रहे होंगे कि ranji trophy खेली जा रही है और पांच खिलाड़ी बीसीसीआई selectors की tension कैसे बढ़ा सकते हैं। इसी पॉइंट पर हम बात करेंगे इस वीडियो में। दरअसल ranji trophy का ये सीजन वैसे तो कई प्लेयर के लिए महत्वपूर्ण है, लेकिन ये पांच players के लिए काफी अहम है। ये प्लेयर 5 जनवरी से शुरू हुई ranji trophy में अलग-अलग टीमों से खेलते दिखेंगे। ये वो खिलाड़ी हैं जिन्होंने भारत के लिए टेस्ट क्रिकेट में हजारों रन बनाए हैं। इनमें दो players ऐसे हैं जो 100 से ज्यादा टेस्ट मैच भी खेल चुके हैं। शर्त यह है कि अगर ये सभी खिलाड़ी ranji trophy के इस सीजन में बढ़िया प्रदर्शन करते हैं तो बीसीसीआई चयनकर्ताओं की tension बढ़ना लाजमी है। इस वीडियो में हम इन्हीं पांच players के बारे में बात करेंगे। पहले बात करते हैं चेतेश्वर पुजारा की। विशाल स्वामी मेरा नाम है, Sportswallah देख रहे हैं आप। भारतीय क्रिकेट टीम की दीवार कहे जाने वाले चेतेश्वर पुजारा ranji trophy में सौराष्ट्र की तरफ से खेलते हैं। 5 जनवरी से सौराष्ट्र और झारखंड के बीच राजकोट में मैच खेला जा रहा है। यह मैच पुजारा के लिए अहम है। उन्हें जून 2023 के बाद से भारत की टेस्ट टीम में जगह नहीं मिली है। ये आखिरी बार भारत के लिए आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में खेले थे। इसके बाद से ही उन्हें टीम इंडिया से ड्रॉप कर दिया गया। इस दौरान भारत ने वेस्टइंडीज और साउथ अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट सीरीज खेली, लेकिन चेतेश्वर पुजारा की टीम में जगह नहीं मिली। लेकिन चेतेश्वर पुजारा को टीम में जगह नहीं मिली। पुजारा करीब डेढ़ साल से कुछ खास नहीं कर पाए। पिछले छह टेस्ट मैचों में अगर देखा जाए तो वो सिर्फ एक बार हाफ सेंचुरी लगा पाए हैं। इसलिए ranji trophy का ये सीजन उनके लिए अहम है, क्योंकि अगर उन्होंने ranji trophy में अच्छा प्रदर्शन किया तो उनकी भारतीय टीम में वापसी हो सकती है। हाल ही में साउथ अफ्रीका टूर पर शुभमन गिल ने टेस्ट सीरीज में तीसरे नंबर पर बैटिंग की, लेकिन वो प्रभावित नहीं कर पाए। ऐसे में पुजारा अगर ranji trophy से आ, मतलब उसमें ranji trophy में बेहतर प्रदर्शन करते हैं तो उनकी भारत की टेस्ट टीम में वापसी हो सकती है। उन्हें इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज में मौका मिल सकता है। याद रहे, चेतेश्वर पुजारा टीम इंडिया के लिए 103 टेस्ट खेल चुके हैं। इस दौरान उन्होंने 7000 से ज्यादा रन बनाए हैं। ईशांत शर्मा भी भारत के लिए अहम गेंदबाज हैं। वो भी टीम इंडिया में वापसी की बाट मतलब जो रहे हैं। ranji trophy 2024 में ईशांत दिल्ली की टीम का हिस्सा है। 5 जनवरी से शुरू हुई ranji trophy में दिल्ली की टीम अपना मैच पुदुचेरी के खिलाफ खेल रही है। ईशांत के लिए ये मैच और ranji trophy का सीजन काफी अहम है। वो करीब तीन साल से टीम इंडिया से बाहर है। ईशांत ने भारत के लिए आखिरी टेस्ट नवंबर 2021 में न्यूजीलैंड के खिलाफ कानपुर में खेला था। उस मैच में वो एक भी विकेट नहीं ले पाए, जिसके बाद से उन्हें भारत की टेस्ट टीम में जगह नहीं मिली। ईशांत ने भारत के लिए 105 टेस्ट खेले हैं, जिनमें 311 विकेट चटकाए हैं। अगर ranji trophy में उनका प्रदर्शन बेहतर रहता है तो टीम इंडिया में वापसी की संभावना है। उन्हें इसी महीने इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज के लिए शामिल किया जा सकता है।
इस लिस्ट में अजिंक्य रहाणे का नाम भी शामिल है। वो ranji trophy में मुंबई के लिए खेलते हैं। Ranji trophy 2024 में मुंबई की टीम अपना पहला मैच बिहार के खिलाफ पटना में खेल रही है। हालांकि अजिंक्य रहाणे इस मैच में नहीं खेल रहे हैं, लेकिन ranji trophy का ये सीजन उनके लिए बहुत अहम है। एक समय अजिंक्य रहाणे विदेशी दौरे पर टीम इंडिया के साथ होते थे, लेकिन पिछले कुछ टेस्ट मैचों में वो अपनी लय बरकरार नहीं रख पाए। साल जुलाई में वेस्टइंडीज के खिलाफ उन्हें भारतीय टीम में जगह मिली, लेकिन उस टेस्ट सीरीज में रहाणे कुछ खास नहीं कर पाए। वो दो टेस्ट मैचों की सीरीज में सिर्फ 11 रन ही बना पाए, जिसके बाद उन्हें साउथ अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट सीरीज के लिए भारतीय टीम में शामिल नहीं किया गया। अगर रहाणे ranji trophy में बेहतर प्रदर्शन करते हैं तो इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज में उनकी वापसी हो सकती है। रहाणे ने भारत के लिए 85 टेस्ट खेले हैं, जिन्हें, जिसमें उन्होंने 5000 से भी ज्यादा रन बनाए हैं। टीम इंडिया के तेज गेंदबाज उमेश यादव भी लंबे समय से टीम इंडिया से बाहर हैं। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में उमेश यादव आखिरी बार खेले थे। उसके बाद उन्हें वेस्टइंडीज और साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेली गई टेस्ट सीरीज में टीम इंडिया में जगह नहीं मिली। मौजूदा समय में उमेश यादव उमेश यादव ranji trophy match में विदर्भ की तरह से सर्विसेज के खिलाफ खेल रहे हैं। ये ranji trophy के इस सीजन में उमेश को बहुत उम्मीद है। वो हर हाल में भारत की टेस्ट टीम में वापसी करना चाहेंगे। वो जून 2023 के बाद से भारत के लिए टेस्ट मैच नहीं खेले हैं। वैसे उमेश यादव भारत के लिए 57 टेस्ट मैच खेल चुके हैं। इस दौरान उन्होंने 170 विकेट लिए हैं। भारत ने साल 2018, 2019 और 2020, 2021 में ऑस्ट्रेलिया की सरजमीन पर लगातार दो बार टेस्ट सीरीज जीती। दोनों ऐतिहासिक मौकों पर हनुमा विहारी टीम इंडिया का हिस्सा थे, लेकिन बीते डेढ़ साल से वो टीम इंडिया से बाहर हैं। उन्होंने अपना आखिरी टेस्ट जुलाई 2022 में इंग्लैंड के खिलाफ बर्मिंघम में खेला था। उसके बाद से उन्हें भारत की टेस्ट टीम में शामिल नहीं किया गया। Ranji trophy 2024 में हनुमा विहारी आंध्र प्रदेश के कप्तान हैं। पांच जनवरी से शुरू हुई ranji trophy में आंध्र प्रदेश की टीम बंगाल के खिलाफ विशाखापट्टनम में खेल रही है। हनुमा विहारी ऑलराउंडर की हैसियत से खेलते हैं। वो भारत के लिए 16 टेस्ट खेल चुके हैं। उन्होंने टेस्ट में 839 रन बनाए हैं। इसके अलावा हनुमा ने टेस्ट में पांच विकेट भी लिए हैं। हनुमा विहारी रणजी के इस सीजन में शानदार प्रदर्शन कर भारत की टेस्ट टीम में वापसी करना चाहेंगे। तो ये तो थी लिस्ट उन पांच क्रिकेटर्स की जो ranji trophy में बेहतरीन प्रदर्शन कर भारत की टेस्ट टीम में वापसी कर सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो या जो भी आपकी राय हो, आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। वीडियो को प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए और ऐसी ढेर सारी इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए और अप टू डेट स्पोर्ट्स जगत से अप टू डेट रहने के लिए वीडियोस को देखने के लिए Sportswallah को फॉलो करिए।